तसरार से लगमा NH75 तक कैबिनेट से सडक निर्मान की प्रसासनी सुरिती मिलने से छेतर में खुसी का महौल डंड़ाई से हमारे संबादाता अमिर हसन अंसारी की रिपोर्ट बीते दिनों जारकंड की हमंत सुरिन सरकार के द्वारा कैबिनेट की बैठक तसरार से लगमा NH75 तक की सडक निर्मान से संबन्दित लगबग 65 करोड रुपए की लागत से निर्मान की स्विक्रिती दिलाई गई है जिसमें तीन पूलिया का भी निर्मान होना है जिससे तसरार पंचायत जोतर पंचायत करकोमा इत्यादी छेतर के लोगों में काफी खुसी एवं उत्साह का महौल है तसरार जोतर लगमा करकोमा इत्यादी जग्वों के लोगों ने सुबे के मंत्री मितलिस कुमार ठाकुर ग्राविन विकास मंत्री अलमगीर आलम एवंग जारखंड के मुख्य मंत्री हमन्त सौरिन का अभार प्रकट किया है मैं मीडिया के मित्रों को शुक्रियादा करते हुए कि हमारी छोटी बड़ी बातें सरकार तक हो जाती है और मीडिया के माधियम से मैं जारखंड सरकार गठबंदन की सरकार और गढ़वा जीला के धड़कन जन जन के नेता पिये जल्मन्तिरी गढ़वा भीधाय माननीय मित्रे स्ठाकुर जी का मैं धन्यवाद वत्रहे दिल से शुक्रियादा करना चाहता हुए क्यों बर्सों कुरानी जो हम लोगों की मांग थी आज हम लोगों का जो है मांग पूरा हुए एनेच 75 से लगमा करकोमा हासन राग जोतर जर्भी तसरार होते हुए चीन्या में रोट में जो है उसको मिलाया गया है और जो बर्सों से पूरारी हम लोगों की मांग थी कि जो ये ये डांडू नदी है उसके चलते हम लोग गणाबा मुख्याले हम लोगों का हाँसे 15 किलो मेटर दूरी पर है लेकिन इन डांडू नदी की वजह से और जरज़र हरना सस्थ के वजह से हम लोगों के 40-45 किलो मेटर। लोगन को आपना प्रता था, आज हम लोगों की मांको पुरी हुई बहुत सारे बिधायक और मंद्परी लोग आये, हम लोग अपनी बात अपना तकलीब उनों को सुनाते रहे, गवहार लगाते रहे, अबहार प्रकट करने वालों में मिराल प्रखंड के समाज से वी सहजिला परिशद पर्तियासे करीब अंसारी जोतर पंचायत के समाज से भी असलम अंसारी जामू परखंड परभारी सा बिसुत्री सिदस्य जफर इकबाल बिसुत्री अध्यक्ष क्यामुदिन अंसारी युवा समाज से भी तिरपुरारी सिंग वाहिद अंसारी सियाफत अंसारी मंसूर अंसारी कारी नसी कई गन्यमान लोगों का नाम सामिल है